रूस और यूक्रेन के बीच बढ़ता तनाव युद का खत्रा भी बढ़ा रहा है। और दिर पुतीन से कहा कि वो उनसेनिकों को पीछे हटा ले। जिन्हें यूक्रेन के साथ लगने वाली सीमा पर तैनात किया गया है। लोगों की मौत हो गई है। साल 2015 में युद्विराम के वावजुद यहां हिंसाब बनी हुई है। साल 2021 में ही 24 सैनिकों ने अपनी जान गवाई है। अब रूस ने मार्च के शुरुआत से सैनिकों की तैनाती बढ़ाना शुरू कर दिया है। जिससे युद्व की आशंका बढ़ गई है। जर्मनी को दवाव देते हुए रूस ने युक्रेन का नाम लेते हुए कहा कि वो तेजक कारवाई कर रहा है जिससे स्थिती बिगड़ रही है। वही गुरुवार को वाइट हाउस की प्रेस सचीव जैन साकी ने कहा कि अमेरिका ने रूसी सैनिकों की मूव्मेंट को लेकर अपने नाटो के सहयोगियों से बात की है। उन्होंने देश की रक्षा करने को लेकर सैनिकों को धन्यवाद कहा है। सब्सक्राइब शेयर एंड कमेंट करना बिलकुल ना भूले धन्यवाद। सब्सक्राइब को नेयर लाइब शेयर इंटन को लेकर सकता है। सब्सक्राइब शेयर शेयर धन्यवाद।